Let's improve English. दोस्तों, इस वीडियो में मैं कुछ बहुत यूजफुल Structures बताने वाला हूं सेंटेंसेस को बनाने के लिए। आप अपने English को इम्प्रूव करेंगे, बहुत कमाल की बातों की English बोलना आप सीख पाएंगे इस वीडियो से। आप अपने कॉन्वर्सेशंस को और इम्प्रूव करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देखते हैं, शुरू करते हैं। फ्रेंड्स साथ में आप भी प्रैक्टिस करना, जैसे ही मैं Hindi की कोई बात बोलूं तो आप कोशिश करना उसे English में कहने की, और फिर मैं तो बताऊंगा ही, फिर आप मैच कर सकते हैं कि आपने क्या कहा और वीडियो में क्या आया। और ये बात भी आपको हमेशा याद रखनी है कि एक बात को कहने के बहुत से तरीके हो सकते हैं। पहले पोछा लगाने का काम खत्म करो, पहले पोछा लगाने का काम खत्म करो। सिंपली ना हम इसे ऐसे करने की कोशिश करेंगे, ऐसे कहेंगे, first finish the work of mopping the floor, finish the work of mopping the floor. तो हमें यहाँ लगता है पोछा लगाने का काम, वर्क ऑफ डूइंग समथिंग, लेकिन इसको हम ना Spoken English में नेचुरली नेटिव स्पीकर्स सिर्फ इतना ही कहेंगे, first finish mopping the floor, first finish mopping the floor. जैसे मैंने झाड़ू मारने का काम खत्म कर दिया है, I have finished sweeping the floor, I finished sweeping the floor. यानी किसी काम को खत्म कर लेना, फिनिश डूइंग समथिंग। डायरेक्ट आपको फिनिश कहना है, उसके बाद verb in I N G, finish doing something. So I finished sweeping the floor, first finish mopping the floor. मेरा बर्तन धोने का काम खत्म होने वाला है। इसे आप कैसे कह सकते हैं? होने वाला है। जब हम कहना चाहते हैं कि कुछ होने वाला है तब हम अबाउट टू का यूज करते हैं। I am just about to finish washing the dishes, I am just about to finish washing the dishes. बर्तनों के लिए हम द डिशेस बोल सकते हैं, यूटेंसिल्स बोल सकते हैं, पॉट्स बोल सकते हैं, लेकिन मोर कॉमनली सबसे ज़्यादा हम डिशेस का यूज़ करते हैं। सो वॉशिंग द डिशेस। तुम खाना बनाने का काम कब खत्म करोगे? कब हो जाएगा काम खत्म? कैसे कह सकते हैं? कब करोगे, फ्यूचर टेंस है। When will you finish cooking, when will you finish cooking. मेरी सारी उम्मीदें चूर चूर हो गई हैं। हमें कहना है हमारा रिश्ता चूर चूर हो गया है। English में हम इन बातों को कैसे कह सकते हैं? चूर चूर होना, इसके लिए हम एक वर्ड यूज कर सकते हैं जो कि है crumble. All my hopes have crumbled, all my hopes have crumbled, यानी मेरी सारी होप्स क्रम्बल हो गई हैं। क्रम्बल होने का मतलब चूर चूर हो जाना, टुकड़े टुकड़े हो जाना। किसी चीज़ को क्रम्बल कर देना मतलब उस चीज़ के टुकड़े टुकड़े कर देना, उसको चूर चूर कर देना। वैसे क्रम्बल का मतलब कमज़ोर पड़ जाना भी होता है, उसको देखेंगे। अभी इस सेंटेंस को हम English में कैसे कह सकते हैं? हमारा रिश्ता चूर चूर हो गया है, आवर रिलेशनशिप हैज़ क्रम्बल्ड। जब हम कहते हैं कि कुछ हो गया है तब हम प्रेजेंट परफेक्ट का यूज करते हैं, यानी हैज, हैव और third form. Our relationship has crumbled. अब इस तरीके से भी हम कह सकते हैं, मुझे पता है कि वो कमज़ोर पड़ने वाला नहीं है, मुझे उस पर पूरा भरोसा है। मुझे पता है कि वो कमज़ोर पड़ने वाला नहीं है। मुझे पता है के लिए तो हम कहेंगे I know, He isn't going to crumble, he isn't going to crumble. So अगर हम crumble का यूज़ किसी पर्सन के लिए करते हैं, इसका मतलब वो टूट जाएगा, वो कमज़ोर पड़ जाएगा, हालातों से वो टकरा नहीं पाएगा, डील नहीं कर पाएगा उनसे, मतलब वो क्रम्बल करेगा। तो इस तरीके से भी हम क्रम्बल का यूज़ करते हैं। I know he isn't going to crumble. Friends, is not को शॉर्ट में हम इजंट बोलते हैं और यहाँ पे दैट ऑप्शनल है। यहाँ पे एक्चुअली आना चाहिए I know that he is not going to crumble, लेकिन दैट को हम अवॉइड कर सकते हैं। इस फोन के टुकड़े करके दूर फेंक दूंगा, जैसे गुस्से में ऐसा कहा जा रहा है, इसे कैसे कह सकते हैं? वैसे ही उसके टुकड़े करके चील कौवों को खिला दूंगा, उसके टुकड़े करके। इन सेंटेंसेस को आप कैसे कह सकते हैं? तो फर्स्ट सेंटेंस को देखिए, टुकड़े करके दूर फेंक दूंगा। So something will happen. I will crumble this phone, मैं इस फोन को क्रम्बल कर दूंगा एंड थ्रो इट अवे, और उसे दूर फेंक दूंगा। Throw it away, I will crumble this phone. किसी चीज को क्रम्बल करने का मतलब to break it into pieces, उसके टुकड़े कर देना। उसके टुकड़े करके चील कौवों को खिला दूंगा। I will crumble him, पहले तो मैं उसे क्रम्बल करूंगा, and feed the pieces to eagles and crows, जो पीसेस हैं उनको मैं फीड कर दूंगा ईगल्स को और क्रोज को। फीड समथिंग टू समबडी, यानी किसी को कुछ खिलाना। And feed the pieces to eagles and crows. Simply ऐसे भी कह सकते हैं, I will break him into pieces and feed them to eagles and crows. उन पीसेस को फिर फीड कर दूंगा ईगल्स और क्रोज को। तो फ्रेंड्स, सेंटेंसेस कितने ही बड़े और कितने ही जटिल क्यों ना हो, आई मीन कॉम्प्लिकेटेड क्यों ना हो, लेकिन हमें स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए सेंटेंसेस को बनाना है, ग्रामेटिकल रूल्स का ध्यान रखना है, स्ट्रक्चर हमें ध्यान रखना है कि पहले सब्जेक्ट आता है फिर वर्ब आता है, उसके बाद सेंटेंस के अकॉर्डिंग, सिचुएशन के अकॉर्डिंग उसमें चीज़ें ऐड होती चली जाती हैं। अगर आप इन वीडियोस को रेगुलरली रोज़ देखते रहते होंगे तो अब तक आप काफ़ी कुछ सीख चुके होंगे, और अगर आपने वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस वीडियो को देखने के बाद इस चैनल को विजिट ज़रूर करें, यानी कि अच्छे से इसको एक्सप्लोर करें। उस पर मैंने बहुत सी वीडियोस अपलोड की हुई हैं, बहुत अच्छी वीडियोस हैं, आप अपने English को बहुत ज़्यादा, बहुत एक्सटेंड तक आप इम्प्रूव करेंगे। तो फ्रेंड्स आगे देखते हैं। तुम अपने फ़ोन के बजाय मेरा फ़ोन ले गए, तुम खुश होने के बजाय इतनी चिंता में क्यों हो? क्या मुझे चाय की जगह पर पानी मिल सकता है? जब हम ऐसे कहें इस चीज़ के बजाय या इस चीज़ की जगह पर, इस चीज़ के बदले, तब हम प्रेपोजिशन instead of का यूज़ करते हैं। हम कहेंगे you took my phone instead of yours. Simple past tense है, कुछ हुआ था तो इसमें सेकंड फॉर्म आती है। You took, took is the second form of take. You took my phone instead of yours. Some people say instead of, that's not correct at all. You must be saying instead of. You took my phone instead of yours. तुम खुश होने के बजाय इतनी चिंता में क्यों हो? Present tense.
Why are you so stressed out instead of being excited और जॉयफुल? जैसे उसके साथ कुछ अच्छा होने वाला है, कोई बड़ी चीज़ है, कोई वो स्पीच देने वाला है, तो मैं कह रहा हूँ खुश होना चाहिए तुम्हें, तो इसके बजाय चिंता में क्यों हो? एक्साइटेड होना चाहिए, जॉयफुल होना चाहिए। Why are you so stressed out instead of being excited और जॉयफुल? सो instead of के बाद बी और I N G, क्योंकि प्रेपोजिशन के बाद अगर कोई वर्ब आता है तो हमें उसमें I N G लगाना पड़ता है, क्योंकि प्रेपोजिशन अपना ऑब्जेक्ट लेती है जो कि नाउन या प्रोनाउन ही हो सकते हैं। वर्ब में I N G लगाने पर जब वो ऑब्जेक्ट का काम करता है वर्ब, तब हम उसे जेरंड कहते हैं। क्या मुझे चाय की जगह पर पानी मिल सकता है? क्या मैं ले सकता हूँ चाय की जगह पर पानी? May I have some water instead of tea? May I have some water instead of tea? ये करके मैं अपनी इज्जत कम थोड़ी करूंगा, मैं अपना सम्मान कम थोड़ी करूंगा। दोस्तों, बोलते वक्त हम ऐसे कहते हैं कि ऐसा थोड़ी करूंगा मैं, ऐसा थोड़ा ना करूंगा मैं, तो इस थोड़ी के लिए भी क्या English बोलेंगे? नहीं, हमें सेंस को समझना है। यहाँ पे मैं यही कहना चाहता हूँ कि कोई काम है, वो काम अच्छा नहीं है, उस काम को करके मैं अपनी इज्जत कम नहीं करवाना चाहता, अपना सम्मान कम नहीं करवाना चाहता। इसके लिए the most suitable word है demean. I am not going to demean myself by doing this. मैं अपने आप को डिमीन नहीं करने वाला हूं ऐसा करके। I am not going to demean myself, मैं ऐसा नहीं करने वाला हूं ऐसा करके, बाय डूइंग दिस। अगेन आपने देखा बाय एक प्रेपोजिशन है, उसके बाद वर्ब में I N G जो कि जेरंड का काम कर रही है, बाय का ऑब्जेक्ट है। बाय डूइंग दिस, ऐसा करके, I am not gonna demean myself. जैसे एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश मत करो। सो डिमीन करने का मतलब होता है नीचा दिखाना, सम्मान कम करना। यहाँ पे डिमीन का मतलब if you demean yourself, मतलब आप अपने आप की ही इज्जत कम कर रहे हो, अपनी प्रतिष्ठा कम कर रहे हो। और अगर आप किसी और को डिमीन करते हो, इसका मतलब उसे नीचा दिखाने की कोशिश करते हो, आप, आप उसे पुट डाउन करते हो या फिर आप उसे बिलिटल करते हो। सबका ही मीनिंग होता है उसको आप नीचा दिखाते हो, आप उसे फील कराते हो कि वो इन्फीरियर है। Don't try to demean each other, don't try to demean each other. एक दूसरे को डिमीन करने की कोशिश मत करो, एक दूसरे को पुट डाउन मत करो, कोशिश मत करो, एक दूसरे को आप बिलिटल मत करो। बिलिटल करने का मतलब होता है दूसरे को कम परखना, उसको कम समझना, उसको नीचा दिखाने की कोशिश करना। इस नौकरी से मुझे खुद के लिए और टाइम मिल पाता है। इस अलार्म घड़ी से मैं टाइम पे उठ पाता हूँ। इस फ़ोन से मैं अच्छी फ़ोटो ले पाता हूँ। यानी कोई सिचुएशन आपके अकॉर्डिंग सही है, कोई सिचुएशन के हिसाब से आपको किसी चीज़ में हेल्प मिलती है, ऐसा हो पाता है। तो इसके लिए एक स्ट्रक्चर है, something allows you to do something. तो कह सकते हैं this job allows me to have more time for myself. अपने खुद के लिए मुझे और टाइम मिल पाता है, ये जॉब मुझे अलाउ करती है, ये जॉब मुझे अलाउ करती है कि मुझे और टाइम मिले अपने आप के लिए। This job allows me to have more time for myself. इस अलार्म घड़ी से मैं टाइम पे उठ पाता हूँ। तो इसे कह सकते हैं this alarm clock allows me to wake up on time. This alarm clock allows me to wake up on time.
इस फ़ोन से मैं अच्छी फ़ोटो ले पाता हूँ। This phone allows me to take nice photos. This phone allows me to take nice photos. Friends, आप वीडियो को पॉज करके प्रैक्टिस तो कर रहे हैं ना, क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको ज़रूर करना है, आपके लिए बहुत ही यूजफुल है। एक बार तुम नाश्ता कर लो तो मैं नहाने जा सकता हूँ। एक बार नाश्ता कर लो तुम, जैसे कहना है एक बार वो पैसे दे दे फिर मुझे कोई चिंता नहीं। जब आप कहना चाहते हैं एक बार ऐसा हो जाए बस फिर कुछ है, तब हम वंस का यूज कर सकते हैं as a conjunction. Once you are done with your breakfast I can have a bath. I can have a bath. Once you are done, done with, if you are done with something, इसका मतलब वो काम आपने कंप्लीट कर लिया। पिछली वीडियोस में मैंने इसे डिस्कस किया है। Once you are done with your breakfast, एक बार आपका ब्रेकफास्ट हो जाए, I can have a bath, फिर मैं नहा सकता हूँ। अब Hindi में हम कह रहे हैं नहाने जा सकता हूँ, तो जाने के लिए गो लगाना ज़रूरी है। हमें मीनिंग कन्वे करना है। यहाँ पर ना नेचुरली हम कॉमनली ऐसे ही बोलते हैं, I can have a bath, I can go to have a bath, ऐसे भी कह सकते हैं। एक बार वो पैसे दे दे फिर मुझे कोई चिंता नहीं, फिर मुझे कोई चिंता नहीं। एक बार वो पैसे दे दे, once, once he gives the money I will have nothing to worry about. मुझे कोई चिंता नहीं, यानी कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिसके बारे में मैं वरीड हूँ। I will have nothing to worry about once he gives the money. So friends, Hindi में हमें ये नहीं लग रहा है कि होगा फिर मुझे कोई चिंता नहीं होगी भी नहीं लिखा मैंने, लेकिन सेंस तो वही है ना, इसलिए मैंने विल का यूज़ किया। I will have nothing to worry about. एक बार वो मेरा विश्वास कर ले, मैं तो सातवें आसमान पे चढ़ जाऊंगा। कहने का मतलब होता है कि मैं बहुत खुश हो जाऊंगा। एक बार वो मेरा विश्वास कर ले। सो वंस के साथ आपको यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज करना है। एक बार पेमेंट कर दी तो वापस नहीं होगी। एक बार पेमेंट कर दी तो वापस नहीं होगी। इन सेंटेंसेस के लिए हम कैसे कह सकते हैं? Once he trusts me, I'll be on cloud nine. I'll be on cloud nine. या फिर कह सकते हैं I will be over the moon. दोनों का ही मतलब है मैं बहुत खुश होऊंगा। तो Hindi के कल्चर के हिसाब से Hindi में हम कहते हैं सातवें आसमान पे होना। English में एक इडियम है to be on cloud nine. अब यहाँ पे सात और नौ थोड़ी देखना है हमें, हमें ये देखना है कि जो इडियम्स हैं ये इशारा किस ओर कर रहे हैं, ये बताना क्या चाहते हैं, यानी बहुत खुश होने की बात हो रही है। Once he trusts me, I will be on cloud nine, I will be over the moon. I will को शॉर्ट में आई विल बोल दिया जाता है। एक बार पेमेंट कर दी तो वापस नहीं होगी। Once you make the payment it can't be refunded. It can't be refunded. यहाँ पर ये पैसिव वॉइस है, नहीं किया जा सकता, यानी कि सेंस वही है ना कि यहाँ पर ऐसा हो नहीं सकता है, वापस नहीं होगी। It can't be refunded, refund हो ही नहीं सकती है। हम, हमारे पास ये एबिलिटी ही नहीं है कि हम उसको रिफंड कर सकें, इसलिए कैन का यूज़।
Once you make the payment it can't be refunded. उसे हम रिफंड नहीं कर सकते हैं, उसे रिफंड नहीं किया जा सकता है। सो पेमेंट के साथ हम मेक वर्ब का यूज़ करते हैं, मेक द पेमेंट। फ्रेंड्स, आशा करता हूं कि मेरा इतना बोलना आपके लिए हेल्पफुल रहा है, आपको इस video lesson से कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिला है। और अगर आप इसी तरह से अपने English को इम्प्रूव करते रहना चाहते हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। Thank you very much for watching this video. हम मिलते हैं, आई I मीन बात करते हैं नेक्स्ट video lesson में। Till then take care and bye.